Hello friends, welcome to my YouTube channel Pc Food Corner. आज हम बनाएंगे Anda Curry बहुत ही सिंपल तरीके से। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अंडों को उबालेंगे। मैंने यहाँ पे अंडे पहले से उबाल लिए थे। उसके बाद अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल के अंडों को पहले कोट कर लिया था। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने के बाद इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे। अब हम इसमें कुछ साबुत गरम मसाले डालेंगे। एक तेज़पत्ता, एक काली इलायची, दो हरी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा। अब हम इसमें चॉप किया हुआ लहसुन डालेंगे। दो से तीन चॉप की हुई हरी मिर्चें डालेंगे। थोड़ा सा भून लेंगे इन्हें। दस से बीस सेकंड भूनने के बाद अब हम इसमें दो चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे और इसको भूनेंगे। प्याज को हमें लाइट ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं, हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें टमाटो प्योरी ऐड करेंगे। आप चाहें तो, अगर आपके पास टमाटो प्योरी नहीं है तो आप टमाटर को बारीक बारीक काट कर आप इसमें डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से। ये देखिए, टमाटर डालने के बाद अब हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे इसे। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और डेढ़ चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। अब हम इन सबको आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए, अब हम दो से तीन मिनट तक इसको ढक्कन लगाकर पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं। ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं हमारा मसाला पककर बिल्कुल तैयार है। मसालों ने बहुत अच्छे से तेल छोड़ दिया है। इसका मतलब मसाला बहुत अच्छे से पककर तैयार हो गया है। ये देखिए, अब हम इसमें जो हमने एग फ्राई करके रखा था उसको ऐड करेंगे, इसमें डाल देंगे।
मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए, अब इस स्टेज पर हम इसमें पानी ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे इसे। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। ये देखिए, मिक्स करेंगे। 10 से 12 मिनट तक अब हम इसको पकने देंगे। बीच-बीच में हम इसको चलाते रहेंगे। ये देखिए, 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। अब इस स्टेज पर हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे इन्हें। ये देखिए, अब हम इसको 2 मिनट तक और पकने देंगे। ये देखिए, हमारा Anda Curry पककर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। Anda Curry बनकर बिल्कुल सर्व करने के लिए रेडी है। अब आप इसे चावल, रोटी जिसके साथ भी एंजॉय करना चाहे कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.